Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। तो आज के वीडियो लेक्चर में हम आपको प्रॉपर इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करने वाले हैं कि GPAT के जो EXAM FORM है वो कौन सी वेबसाइट पर भरे जाते हैं। तो जो बात होती है कि OFFICIAL WEBSITE की, कि जो OFFICIAL WEBSITE है कि जहाँ पे जाके स्टूडेंट्स जो है वो GPAT एग्ज़ाम के फॉर्म जो है वो भरते हैं, तो what is the official website for the fill the GPAT examination form. तो इसी के बारे में हम आज के लेक्चर में प्रॉपर आपको ट्यूटोरियल देने वाले हैं कि जिससे आपको पता चलेगा कि किस तरह से GPAT एग्ज़ाम के जो फॉर्म है वह आप भर सकते हैं और कौन से OFFICIAL WEBSITE से उनको भरा जाता है। तो expert lecture by Amar sir, Mister Amar M Rawal, assistant professor and founder of PharmaRocks. Thank you for being one lakh family of PharmaRocks. Access करिए study material, test series, video lecture on app PharmaRocks. तो GPAT के जो अफोर्डेबल टेस्ट सीरीज आपको PharmaRocks की ऐप ऊपर मिल जाएगी सिर्फ हंड्रेड रुपीज़ में, वैलिडिटी रहेगी वन ईयर। तो एक्सेस कर सकते हैं study material, test series and video lecture on app PharmaRocks. तो GPAT EXAMINATION की जिसका फुल फॉर्म है ग्रेजुएट फार्मेसी एप्टीट्यूड टेस्ट की, जिसको हम कहते हैं GPAT. और GPAT जो है वो आपका नेशनल लेवल एंट्रेंस EXAMINATION है for entry entry into the M Pharm programs. कि जो स्टूडेंट्स को बी फार्म कंप्लीट करने के बाद, कि सबसे पहले जब आप बी फार्म करते हैं और बी फार्म के बाद जब मास्टर डिग्री के कोर्सेज के अंदर आपको एडमिशन लेना है तो GPAT की एग्ज़ाम जो है वो क्वालिफाई करना ज़रूरी है। तो हर साल जो है वो GPAT एग्ज़ाम्स के जो फॉर्म निकलते हैं और उसको कौन सी वेबसाइट पर से अप्लाई करना है तो वो हम आपको बताते हैं। तो उसकी हिस्ट्री जान लीजिए। तो 2018 तक GPAT की एग्ज़ाम जो था वो AICTE कंडक्टर करता था, कि जिसको हम कहते हैं All India Council for Technical Education, और वो आता था under the Ministry of Human Resource Development MHRD Government of India. But उसके बाद 2019 से कि GPAT की जो एग्ज़ाम 2019 में हुई, फिर GPAT का पिछले साल 2020 का जो एग्ज़ाम हुआ 2020, और अब जो नेक्स्ट अपकमिंग एग्ज़ाम है वो है GPAT 2021 की। तो ये जो अब कंडक्ट करता है NTA के, जिसको हम कहते हैं नेशनल टेस्टिंग एजेंसी, जिसको हम कहते हैं नेशनल टेस्टिंग एजेंसी की जो NTA है। तो NTA is the authority to conduct the graduate pharmacy aptitude test for admission to various M Pharm or its equivalent courses across the country India.
कि हमारे पूरे भारत के अंदर एक ही वेबसाइट है, एक ही ऑफिशियल गवर्नमेंटिंग बॉडी है कि जिस पर से आप जीपेट एग्ज़ाम का जो है वो फॉर्म फिलअप करते तो ऐसा नहीं कि गुजरात के स्टूडेंट कोई अलग फॉर्म भरे, महाराष्ट्र के अलग फॉर्म भरे, ऐसा नहीं होता। कोई एक सेंट्रलाइज्ड फॉर्म ही फिलअप किया जाता है उसके अंदर। तो OFFICIAL WEBSITE kya he उसके लिए? तो what is the OFFICIAL WEBSITE? तो आपको क्या करना है, सबसे पहले गूगल जो है वो ओपन करना है। सबसे पहले गूगल आप ओपन करिए। तो आपके मोबाइल या फिर लैपटॉप के अंदर सबसे पहले आपको गूगल ओपन करना रहता है और वहाँ पे टाइप करिए जीपैट। जीपैट टाइप करने के बाद नेक्स्ट उसी में लिखिए आप GPAT NTA, GPAT NTA लिखना है। तो फर्स्ट जीपैट और उसके बाद लिखिए जीपैट एनटीए। तो जीपैट एनटीए लिखने से अलग-अलग नीचे आपको सर्च रिजल्ट जो है वो दिखाएगा इस तरह से। तो यहाँ पे जो है वो क्लिक कर दीजिए आप, तो आगे वेबसाइट्स के जो आपको रिजल्ट मिलेंगे, यहाँ पे देखिए जो सर्च जो किया हुआ जो टर्म है that is GPAT NTA. Search क्या किया है हमने, जीपैट एनटीए करके सर्च किया है। तो यहाँ पे दो वेबसाइट खुले हैं, graduate pharmacy aptitude test, national testing agency, और उसके नीचे भी है GPAT, GPAT N T A dot N I C dot in. तो ये दो OFFICIAL WEBSITE है, ये दोनों OFFICIAL WEBSITE है कि ये, अ, जो है आपका मेन ऑफिशियल, कि इसको हम कह सकते हैं ऑफिशियल। तो आपको यहीं से फॉर्म फिलअप करने, जबकि ये नीचे एक तीसरा रिजल्ट दिखाएगा आपको GPAT 2021 एप्लीकेशन फॉर्म डेट, तो वो ऑफिशियल नहीं है, ये आपको ओपन नहीं करनी है ये वेबसाइट। फॉर्म फिलअप करने के लिए ये दो वेबसाइट ही है, ये दोनों, या फिर ये नीचे वाला ओपन करके भी आप सेम ही जगह पे पहुंच जाते हैं। तो ये ध्यान रखना है कि कौन से OFFICIAL WEBSITE और कौन से अनऑफिशियल, वो आपको याद रखना है। तो दो ही OFFICIAL WEBSITE है। तो जब आप एनटीए, यहाँ पे देखिए ऊपर आपको टूल बार में भी दिखाता होगा N T A dot A C dot in pharmacy exam, और उसी को हमने यहाँ पे भी आपके लिए डिस्प्ले करवाया है H T T P S N T A dot A C dot in slash pharmacy exam करके पोर्टल ओपन होगा। तो वहाँ पे देखिए एनटीए के कौन से कौन से एग्जाम्स लेता है। तो एनटीए लेता है इंजीनियरिंग का एग्ज़ाम, मेडिकल का एग्ज़ाम लेता है, मैनेजमेंट, और उसी में एक है हमारा फार्मेसी सेक्शन।
तो ये फार्मेसी सेक्शन ओपन होता है जब आप N T A dot A C dot in slash pharmacy exam वाला सर्च रिजल्ट ओपन करते तो वहाँ पे तुरंत आपको ये फार्मेसी एग्जाम और उसकी इंफॉर्मेशन दी है कि graduate pharmacy aptitude test national level entrance exam for the entry into M Pharm program. Till 2018 it is conducted by AICTE and now it is conducted by NTA. और यहाँ पे लिखा है कि GPAT website and रजिस्ट्रेशन। तो जब आप इसके ऊपर क्लिक करते हैं तो ये वाला पेज ओपन हो जाता है कि gpat dot N T A dot N I C dot in. यहाँ पे भी आप देख सकते हैं वेबसाइट बार के अंदर gpat dot N T A dot N I C dot in और दिस इज OFFICIAL WEBSITE. यहाँ पे खुल जाता है, देखो ग्रेजुएट फार्मेसी एप्टीट्यूड टेस्ट, फिर साइड में NTA का जो ये ऑफिशियल लोगो आप देख सकते हैं और ये government of India ministry of education का भी लोगो। तो यहीं पे ये जो करंट इवेंट्स है यहाँ पे ही डिस्प्ले हो जाता है। और यहाँ पे देखिए न्यूज़ एंड इवेंट्स में लिखा है कि will be available very soon. तो जब भी आपको GPAT एग्जाम का जो फॉर्म फिलअप करना है, जब भी आप फॉर्म फिलअप करते हैं तो ये वेबसाइट ही ओपन करनी है कि जहाँ पे ये जो करंट इवेंट्स है यहीं पे आ जाएगा कि GPAT 2021 की जब डिटेल आएगी तब यहीं पे हो जाएगा। फिर यहाँ पे सब न्यूज़ वगैरह डिस्प्ले हो जाएगी। फिर जो जितने भी ऑफिशियल इंफॉर्मेशन आएगी, ऑफिशियल पूरा बुकलेट आएगा, वो यहाँ पे अपलोड हो जाएगा। और फिर आप जो है वो यहाँ पे लिंक आ जाएगी टू फिल फॉर्म। तो यही वेबसाइट पर आपको फॉर्म फिलअप करना है, दूसरे कोई भी ऐसे अनऑफिशियल वेबसाइट ओपन नहीं करने हैं। ऑलवेज ये OFFICIAL WEBSITE ही है, यहाँ पे OFFICIAL WEBSITE यही है एक कि जिस पे GPAT एग्जाम के फॉर्म फिलअप किए जाते हैं। तो फीस स्ट्रक्चर के बारे में जानते हैं, उससे पहले मैं आपको इसी का ट्यूटोरियल गूगल पे भी दिखा देता हूँ कि यहाँ पे देखिए कि जी गूगल आपने सबसे पहले तो ओपन कर लिया, तो वहाँ पे टाइप कर लीजिए।